हेलो अब्रीबन बेलकेम बेक टी छुपास्तुम टेकनिकल स्थिक्स दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले आज MS Word में कोई भी लोगों कैसे डिजाइन कर सकते हैं किसी भी टॉपिक से अगर वीडियो चल लगे लाइक करना और इस वीडियो की पीडियेफ वीडियो की डिसकत्र में जाएगी आप बहां से बिजिट करके अच्छे से स्थीक सकते हो सो गाइस से डॉन वीडियो टायम लेट्स को बिगन टापिक्स दोस्तों MS Word में लोगों बनाने के लिए आपको सिंपली अपने कंप्यूटर में MS Word ओपन कर लेना है इस प्रिकार से और उसके बाद मुझे सबसे पहले इंसाइड मेनु पर जाना है और से ओप्सन पर जाएंगे यहां से जो आपको से इंसाइड करना है यहां पर यह वाला करेंगे यहां पर देखोगी दाउन लिखाव पर क्लिक कर लेन चोट होने की बाद आपको नजरी आएगा थोड़ा सा में और मुल करूंगा ओके अभी करना काई इसका जो इसका आउटलाइन सब्सख्राइन है और चाहे तो आप 8000 कर सकते यहां से तो मैं 9 ऐंसाइन करें दे रहा हों उसके बाद आपको कायना क्या है एक इंसर्ड करना ह सेडिस और ए सिफ को इंसर्ट कर लेते हैं यहां पर यहां से लेंगे यहां पर अपने अंसार आराम से सट कर लिए अइसको इसी के ऊपर यजिद लाना है और arrow key की साइधा से साइड पर रख लेना है करने के बाद इस पर आपको करने के यहाँ पर जाना है send to back पर क्लिक कर देना है जैसे send to back पर क्लिक करो तो यह back side पहुँच जाएगा और इसका भी color मुझे यहाँ से change कर देना है इस पर कार से तो मैं something यह वाला friends रखे दे रहा है उसका जो color है यह वाला ओके इतना करने के बाद यहाँ से चाहे हो तो आप इसकी outline को भी यहाँ से लगा सकते हो जो भी अच्छी लगे तो मैं simply इसकी जो outline है वो लगा देता हूँ अलकी से yellow कर दी और outline का size है वो थोड़ा सा दोस्तों यहाँ से बड़ा कर देते हैं इस परकार से यह करने के बाद तो हमारा logo का जो design है वो इस परकार से लगेगा अब मैं इसके अपने school का नाम डालूँगा जो भी आपका school है डालने से पहले जोसदों याद रखना है इस सबसे पहले यहतना करनें के बाद आपको save कर लेना है पहले तो तो save कैसे करेंगे फाइल पर जाएँगे और यहाँ save edge पर जाना है save edge पक्लिक करने के बाद कुई भी browser यहाँ पर ब्राउज़र पर क्लिक कर गेंगे कहीं पर भी यहाँ करना है तो यहाँ सेव करना है और उसके बाद सफ पर क्लिक करने के बाद यह पॉप आए अपको इनसेट पार किbey और आने की बाद आसे बाहसी कर रोगे तो आपको यहाँ स्कूल का नाम पड़ना है तो यहां पर यह थर्ड नंबर का जो style इंबर डाट का वह हम यहां पर क्लिक कर लेते हैं और यहां पर अपने school का आपको नाम डाल देना है तो मैं simply यहां पर type करने के बाद आपको ok पर click कर देना है जैसे click करेंगे तो आप देखो कि जो मारा नाम है वो back side है क्योंकि यह safe समारा बना हुए है तो यह चीज आपको कहीं पर click नहीं करना है और करने के बाद आपको यहां पर आना है wave text पर आएंगे और यहां पर infinite of text कर दोगे तो आपके जो भी school का नाम है वो उपर सो होने लगेगा उसके क्लिक कर देना है उसके बाद इस प्रिकास से नीचे लेके आना है और यहां से नीचे की तरफ shift को hold करके कर देना है तो दोस्तों देखोगे यहां पर school का नाम अपने अनुसार सही से set कर लीजिएगा तो यहां कौने से मैं इसे चोटा करता हूँ और उसके बाद यहां देखोगे सही से set होने लगा है तो मैं इसको भी यहां से थोड़ा सा कम कर लेता हूँ और कम करने के बाद दोस्तों यहां से arrow की के साहता से अराम से drag कर लेना है और इसे सही से set कर लेना है तो दोस्तों देखो हमारा करना है क्लिक करने के बाद आपको safe skill पे जाना है यहां से इसका color जो है दोस्तों यहां पे आप देख लेना है तो मैं white कर देता हूं काफी वैटर लगेगा तो यहां पे line का भी जो width है वो black रखोंगा काफी अच्छा लग रहा है उसके बाद दोस्तों यहां पे जो नीचे की तरफ ह वो आप जो भी डालना चाओ वो यहां से डाल सकते हूं जैसे कि मैं इसका address डाले दे रहा हूं दोस्तों आप करना क्या है इससे control D से duplicate से कर लेना है duplicate करने के बाद आपको यहां format menu पे आना है और change save पे आएंगे change save पे आने के बाद आपको यहां से इस वाले icon पर click कर देना है तो आप देखो कि यह round नीचे हो जाएगा आप उसको करना क्या है यहां पर right click किसी के उपर करना है और edit text पे यहां click कर देना है जैसे click करोगे तो यहां रादा किसना academy आ रहा है तो यहां से काट के और अपना address will कर देना है address करने के बाद okay कर देना है तो यहां पर देखो कि आपके जो icon size है वह तो काफी लंबा हो गया है तो edit अगें दोबाना करिएगा और यहां से यहां चोटा होगे यहां पर आगया तो दोस्तों इसे हम सही से यहां set करेंगी तो set करने के लिए यहां पर काफी problem होती है तो यहां right click करना है क्योंकि यह चोटा word मैंने यह content किया हुआ क्यों यह तोड़ा बड़ा था जादा सब्द थे तो यहां पर जादा सही से set होगा जल्दी से यह कम सब्द हैं तो कफी time लगता तो उससे आप करना क्या है आगे यहां पर कम से कम five या six वार आपको space दे देना है और लास्ट में भी आपको space दे देना है और okay कर देना है तो आप देखो कि यह चोटा हो गया है और उसके बाद इस प्रिकार से राउंड कर ले लेना है कि मिजद है टो दोस्तों कुछ इसे विखास है आपको यह से अइड कर लेना है तो मैंने आप फिकर लिया अब करना करें यह साइड पर जगए बचिवी है इस पर हमें इन्सेट पर जाना है और से पर जाएंगे आगे दोबारां से उसके बाद हैं पर आपको एक इस्तार लेना अब सिकास से और इसे थोड़ा जूम करके और यहां पर डेक कर लेना है इस पेस करके यह यह करोगी इसकी जो आफलेने वो नो आफलेन कर देनी अच्छा लगए अब यह करने के बाद इसी को मैं copy करूंगा control को hold करके से इठा लेना इधर कर लेंगे और उसके बाद इसे hold के से एक और duplicate कर लेना है तो आप देखो कि यहां पर logo का design कुछ इसे इंसाड वो करने के लिए आपको picture option पर आना है और यहां पर मैंने पिक्चर रेडी कर दी हुए तो यह वाली picture में जोगा और यहां पर इंसाड कर लेंगे इंसाड करेंगे तो यहां पर बेकसाड चली जाती है तो इससे करना क्या है आपको यहां पर ब्रेव टेक्स कर देने तो आप देखो कि यह उपर आ जाएगी और इसे यहां पर सही से इस पर कार से सेट कर देंगे तो दोस्तों यहां पर देखो कि सेंट कर देता हूं या फिर आपको यहां जाना है सेंट पर देना है तो आप देखो कि यह सही से सेट हो गया उसके बा क يعBlix को आपि यहां से कोई एक एक इस थाय ले लेनी है से अबहुत हो और यहां पर इस इसंट कर लेंगे तो मैंने एड्रक लिया और उने से नीचे की तियर्ब यहां पे इतना करने के बाद इसका जो साइज है वो यहां से इंक्रीज करेंगे थोड़ा सा बढ़ाएंगे और यहां से भी इसका जो साइज है वो थोड़ा सा यहां कम करेंगे इस प्रिकास से होने के बाद इसका जो कलर है वो हम यहां पर सेट कर देते हैं अगरेनी रखेंगे लिकने के बाद जो मेसे इंसर्ड किया हुआ इसकी जो आउटलाइन है वह यहाँ पर यков कर देनी kicks देना तो हम पर send to back option मिलेगा यहां क्लिक कर देना तो यह पीछे पहुंच जाएगा इतना करने के बाद यहां पर आपको लिखने के लिए आपको करना क्या है inside menu पर जाएंगे और यहां से word art लेना है कोई साभी तो मैं फर्स्ट वारे लूँगा और यहां पर टाइप करना है आपको तो दोस्तों मैंने यहां पर डाला education is an ornament उसके बाद ok पर क्लिक कर देंगे ok पर क्लिक करने के बाद आपको कुछ नहीं करना है simply आपको brave text पर आना है और यहां पर infinite of text कर देंगे तो आप देखो यह text हमारा उपर आ जाएगा उसके बाद इसका जो size है पर हम थोड़ा चोटा कर लेते हैं राइट क्लिक करेंगे यहां पर edit text के अगयन दवारा जाएंगे तो उसके बाद यहां से इसका size है थोड़ा सा चोटा कर लेते हैं कर देंगे तो यहां चोटा हो जाएगा उसके बाद इसे सही से यहां पर set कर लेना है तो मैं यहां तो गाइस मैंने एजुकेशन इजन और नमेंट को सेट कर लिया तो आप देखो कि हमारा प्रोफेशनल लोगो रेडियो हो गया वनके और इसे हम फाइनली सेव कर लेते हैं तो इससे पहले तो PDF format में सेव करना है जो कि इसकी quality वेटर रहेगी तो मैं आपर जाओंगा ब्राउजर पे कहीं पर भी एक PDF format में सेव करूंगा और सेव पर क्लिक कर देंगे तो आप देखो कि PDF format में ओपन हो कि आ जाएगा और इसे PDF से image format में कैसे convert करते हैं वो वीडियो नहीं देखा तो वीडियो की discussion में आपको link मिल जाएगी आप बहां से भी देख सकते हो सो गैस देखा कितना आसान था MS वाड़ में ऐसे लोगों आप बना सकते हो वीडियो की discussion में इसका link मिल जाएगा आप बहां से बिजिट करके अच्छे से सीख भी सकते हो और अपने दोस्तों के साथ सेर भी जरूर करिएगा वीडियो अच्छा लागा हो तो लाइक करना ऐसे यह नौलिच्फिल वीडियो पाने के लिए वारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा मिलते हैं किसी इंट्रेसिंग वीडियो के साथ तब तके लिए ठीके और वाई वाने